दोस्तों, आज हम आपको ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का फ्यूचर बताने वाले हैं। फ्यूचर में आने वाली एक से बढ़कर एक कारों के बारे में इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो में ऐसी कारें मौजूद हैं जिन्हें चलाने के लिए आपको कार ड्राइविंग सीखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ऐसे व्हीकल जिनके बाद आप बेफिक्र होकर हाथ दोनों गर्दन के पीछे रखकर आराम से इन कारों में सो सकते हैं, वो भी इन्हें ऑटोमेटेड ड्राइविंग मोड पर छोड़कर। तो फिर देर किस बात की है, चलिए स्टार्ट करते हैं इस कमाल के वीडियो को। नंबर आठ, Audi P B eighteen e-tron. Future में आने वाली इलेक्ट्रिक गाड़ियों में ये कार बहुत ही ज्यादा दमदार होने वाली है। इसमें ताकतवर इलेक्ट्रिक मोटर लगी हुई है। तीन इलेक्ट्रिक मोटर के साथ इसका पावर 600 हॉर्स पावर से भी ज्यादा का होगा। सन 2018 में इस कॉन्सेप्ट को ऑडी ने रिवील्ड किया है और सन 2021 के अंत तक इसके 15 मॉडल शो करने का दावा भी किया है। पावरफुल सॉलिड स्टेट बैटरी इस इलेक्ट्रिक कार को तीन सौ इकसठ रेंज प्रोवाइड करती है और रैपिडली कार चार्जिंग फीचर भी इसमें दिया गया है। सिर्फ 15 मिनट में ही ये कार फुल्ली चार्ज हो जाती है। इलेक्ट्रॉनिक फ्यूचर कॉन्सेप्ट कार में Supercar अपने दमदार फीचर के साथ काफी ज्यादा आ गई है। दो सीटर फैसिलिटी के साथ इसमें स्पेस को बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट माना गया है। इसकी पैसेंजर सीट किसी के नहीं होने पर पूरे तरीके से फोल्ड हो जाती है और ड्राइविंग सीट को आप इस कार के सेंटर में लाकर बेटर कार ड्राइविंग मैनेजमेंट कर सकते हैं। सिर्फ दो सेकंड के अंदर ये कार बासठ माइल पर आवर की स्पीड को पकड़ लेती है अपने पावरफुल हॉर्स पावर और इलेक्ट्रॉनिक्स मोटर्स की मदद से। नंबर सात, Mercedes Vision E Q silver arrow. Future में आने वाली मर्सिडीज का ये sting car design forward line और सिल्वर बॉडी स्क्रीन के साथ जाने वाला है। उन्नीस सौ सैंतीस में यूरोपियन चैंपियनशिप जीतने वाली मर्सिडीज की कार डब्ल्यू वन टू फाइव के पेशेंट पर इसे बनाया जा रहा है। दोहराने के लिए रेसिंग कार का silver patent variant silver history को भी दोहराता आता है। 550 वॉट की इलेक्ट्रिक मोटर के साथ इसमें 750 हॉर्स पावर की ताकत है, जो इसे एक बेहतरीन रेसिंग कार बनाती है और फ्यूचर में इलेक्ट्रिक super रेसिंग कारों में ये आपको सबसे ऊपर दिखाई दे सकती है। लाइट वेट एल्यूमिनियम यूज के साथ इसकी स्क्रीन पर एल्यूमिनियम सिल्वर पेंट किया गया है और स्ट्रीट लाइटिंग सेटअप इसे एक्सटीरियर से खूबसूरत बनाता है और एक्सटीरियर पर इसका एलईडी डिस्प्ले मॉडल को भी शो करता है। 250 माइल इलेक्ट्रिक रेंज और 260 एमटीएस की टॉप स्पीड के साथ ये कार फ्यूचर में बेस्ट इलेक्ट्रिक रेसिंग कार हो सकती है। ये कार अपने अंदर एक कंफर्टेबल सीट रखती है और स्टीयरिंग के पीछे पैनोरामिक व्यू दिखाने वाली टच स्क्रीन डिस्प्ले भी। नंबर छह, एस्टन मार्टिन लेगोना विजन। अपने 100 साल के बेहतरीन ऑटोमोबाइल कैरियर में एस्टन मार्टिन द्वारा कई सारी खूबसूरत कारें रोड पर उतारी गई हैं। luxury super स्पोर्ट्स कारों के निर्माता एस्टन मार्टिन ने अपने इस नए इलेक्ट्रिक कार विजन को 6 मार्च 2018 में दुनिया के सामने रखा है। एस्टन मार्टिन की लागोंडा कार खूबसूरत एक्सटीरियर के साथ और चार पैसेंजर के कंफर्टेबल कैबिन के साथ बनाई जा रही है, जिसे सन 2023 के अंत तक रोड पर देखा जा सकता है। इसकी पैसेंजर सीट 360 डिग्री रोटेट हो जाती है। Aston Martin world zero emission luxury car बनाने वाला ब्रांड है। इसकी लागोंडा कार में कार्बन फाइबर, सेरेमिक, सिल्क जैसा extreme एक्सयूवी मटेरियल का यूज किया जाने वाला है। उसका प्रोडक्शन सन 2021 के आखिर तक शुरू होने वाला है।
नंबर पाँच, लैम्बोर्गिनी टर्जो मेलेनियो। लैम्बोर्गिनी की ये बैटरी पावर स्पोर्ट्स कार सबसे पहले सन 2017 में रिवील्ड की गई। इसका डिजाइन काफी ज्यादा ट्रेडिशनल है। इसकी सबसे खास बात यह है कि इसका चेचिस जो पूरी तरीके से कार्बन फाइबर मटेरियल का बनाया गया है और पूरे चेचिस पर ऐसे सेंसर लगाए गए हैं जो कार में आने वाली किसी भी कमी को चेंज कर लेते हैं, टूट फूट को जांच लेते हैं और नैनो ट्यूब टेक्नोलॉजी की मदद से ये कार को ठीक करने की फीचर भी रखते हैं। ऑरेंज कलर की व्हील इसके एक्सल से अटैच की गई और फुल्ली ऑटोनोमस ड्राइविंग फीचर के अलावा रेसिंग ट्रैक पर अल्ट्रा इलेक्ट्रिक स्मूथनेस प्रोवाइड करने की इसमें ताकत है। एनर्जी एफिशिएंट और इनोवेटिव बॉडी मटेरियल के साथ बनी हुई ये कार का डिजाइन मर्सिडीज और Massachusetts Institute of Technology MIT द्वारा मिलकर बनाया गया है। इसके इलेक्ट्रिक मोटर में 350 किलोवाट की ताकत है और उसके सिर्फ तिरसठ यूनिट ही बनाए जाने वाले हैं, जिनकी कीमत 2.5 मिलियन ईच होगी। Super capacitor system hybrid power talent के साथ ही कार सेल्फ हीलिंग वाला बेस्ट फीचर अपने यूजर्स को प्रोवाइड करने वाली है। नंबर चार, D S X E tens. अगर आप खुले हुए रूफ वाली स्पोर्ट्स कार भी लेना चाहते हैं और बंद cabin glass covered sports car भी लेना चाहते हैं तो आपको ये दोनों खूबियां एक ही कार में फ्यूचर में मिलने वाली हैं। ये कार फ्रंट से देखने पर ऐसा लगता है कि जैसे दो कारों को आपस में मिलाया गया हो। इस कार में 360 हॉर्स पावर की ताकत है। रोड ट्रिप पर ये 560 हॉर्स पावर प्रोवाइड करती है और सर्किट मोड पर 1360 हॉर्स पावर। कार्बन फाइबर का फुल लाइटनिंग वाला चेचिस इसमें लगाया गया है और एसीमेट्रिकल बॉडी डिजाइन के साथ इसकी ड्राइविंग सीट पर आपको गुलविंग डोर मिलने वाला है। इसके एक तरफ तो खुली हुई रूफ के साथ ड्राइवर के पीछे एक सीट दी गई है और दूसरी तरफ ग्लास कवच कैबिन में हाइब्रिड ड्राइविंग सेटअप लगाया गया है। ये तीन सीटर इलेक्ट्रिक कार सन 2035 तक आपको रोड पर दिखाई देगी। इसे बनाने के लिए फिलहाल कॉन्सेप्ट लाया गया है और अगले दस सालों में इस पर प्रोडक्शन का काम किया जाएगा। नंबर तीन, BMW iVision dynamic concept. IAA cars 2017 show in Frankfurt में BMW ने भी अपनी इस कार को इलेक्ट्रिक ऑटोमोबाइल फ्यूचर को देखते हुए इनबिल्ड किया है। ये BMW की electric car dynamic and progressive four door grand coupe feature के साथ बनाई जा रही है, जिसमें चार लोगों को आराम से बैठाने की जगह है। ये इलेक्ट्रिक कार आपको एक बार की चार्जिंग में 600 किलोमीटर दूर तक ले जाएगी। ये कार इलेक्ट्रिक पावर पर वाइड रेंज प्रोवाइड करती है। सिर्फ चार सेकंड में ये बासठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार को पकड़ लेती है। इसकी टॉप स्पीड 125 एमपीएच की है। इस कार में दिए गए wheel base, flowing roof line car के एलिगेंस एंड डायनामिक्स की बेसिक प्रोफाइल को बताती है। सन 2021 में इसका प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा और सन 2025 तक इसके 25 वेरिएंट बनाए जाने वाले हैं, जिसमें 12 वेरिएंट फुल इलेक्ट्रिक होंगे। नंबर दो, Audi A I trail. Automated driving और ऑफ रोड कैपेबिलिटीज के साथ ऑडी ने फ्यूचर के लिए एसयूवी क्लास की ये ऑफ रोड व्हीकल कॉन्सेप्ट को आईएए 2019 में रिवील्ड किया है। ये चार सीटर कार अपने साथ चार इलेक्ट्रिक मोटर रखती है और हर व्हील बेस पर इसके एक इलेक्ट्रिक मोटर लगाई गई है। Glass covered roof cabin pneumatic view दिखाता है और रात के वक्त इसका सबसे खास फीचर ये है कि जंगलों में रात के वक्त रोशनी का नहीं होना। इसके लिए जरा भी दिक्कत वाला नहीं है, क्योंकि इसके साथ चलते हैं इस कार के लिए बनाए गए स्पेशल दो ड्रोन। ये दो ड्रोन अपने साथ हाई फ्लैश स्पॉटलाइट रखते हैं और कार के आगे चलते हुए लाइटिंग के साथ बढ़िया रास्ता दिखाते हैं। स्टीयरिंग के पीछे स्मार्टफोन को लगाकर इसके कार को स्मार्टफोन से कंट्रोल किया जा सकता है। ये रोड पर इक्यासी एमपीएच रेंज प्रोवाइड करती है और ऑफ रोड पर 155 एमपीएच की रेंज देती है। इसके साथ लगाए गए टायर भी काफी ज्यादा यूनिक हैं और सरफेस के हिसाब से अपने पेन्यूमेटिक प्रेशर को एडजस्ट करते हैं। इसका डोर ओपन हो जाने के बाद आपके लिए बैठने का एक बढ़िया कैबिन बन जाता है। नंबर एक, सिट्रोन 9090। अगर आप कार की बॉडी के साथ कार के टायर और उसकी बॉडी फ्रेम भी खूबसूरत देखना चाहते हैं तो फ्यूचर में इस गाड़ी को आप अपने लिए सोच सकते हैं। फ्यूचरिस्टिक डिजाइन के साथ इसके इंटीरियर में कंफर्टेबल कैबिन है, जिसके साथ फ्रंट ग्लास पर वर्चुअल डिस्प्ले भी मिल जाएगा, जिस पर चलती हुई कार के इंफॉर्मेशन दिखाई देती है। इसे आप ऑटोनोमस तरीके से भी कंट्रोल कर सकते हैं और ऑटोनोमस ड्राइविंग मोड पर इस कार को रखकर आगे दिया गया स्टीयरिंग भी फोल्ड कर सकते हैं। ये लंबी दूरी पर निकलने के लिए अगर आप फ्यूचर में किसी इलेक्ट्रिक गाड़ी को अपने लिए लेना चाहते हैं तो उसके लिए बेहतरीन ऑप्शन है, क्योंकि इसके tyre high pneumatic pressure off road feature अपने साथ रखते हैं। दोस्तों, इस तरह की और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और लेटेस्ट वीडियोस के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी वीडियोस आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा और कौन सा गैजेट आपको सबसे ज्यादा अच्छा लगा, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। हम आपके कमेंट्स का इंतजार करेंगे। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। Good bye, bye bye.